जो स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर रहे हैं। एडवोकेट मुकेश है हमारे साथ जो ये पीछे खड़े हुए हैं। हम लोग आपका केस।
दोस्तों, इस वीडियो को जो मुसलमान भाई देख रहे हैं गौर से मेरी बातों को सुनिएगा, क्योंकि इस वीडियो से पता चलेगा कि हमारे देश में मुसलमानों को ख़त्म करने के लिए, मुसलमानों को सताने के लिए किस तरह साजिश की जा रही है और प्लानिंग हो रही है। एमपी एमएलए से लेकर सरकार और सरकार से लेकर जनता तक किस तरह प्लानिंग चल रही है मुसलमानों को सताने के लिए। और आप भी मुसलमान हैं, कहीं आपके इलाके में भी ऐसा ना हो जाए, इसीलिए आप सतर्क रहिए और होशियार हो जाइए। और ये वीडियो देखिए, इस वीडियो से पता चलेगा कि किस तरह त्रिपुरा के मुसलमानों के खिलाफ एमपी एमएलए और सरकार से लेकर जनता तक किस तरह प्लानिंग चल रही थी। और ये खुलासा करने वाले हम नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के वकीलों की टीम है जो खुलासा करके रख दिया है, वहाँ की पुलिस को एक्सपोज करके रख दिया है और वहाँ की सरकार को भी एक्सपोज किया है। दोस्तों, समझने वाली बात यह है कि वहाँ की मस्जिदों को जलाया गया, कुरान पाक को जलाया गया, जलाया गया, मुसलमानों को सताया गया, लेकिन वहाँ की पुलिस कह रही थी कि यहाँ पर कुछ हुआ ही नहीं और उल्टा मुसलमानों को कह रहे थे कि आप घरों के अंदर रहिए। क्यों? क्योंकि जिस तरह सुप्रीम कोर्ट के वकीलों ने खुलासा किया है कि साजिश थी, इसीलिए विधायक, एमपी, एमएलए सब मतलब इसमें शामिल थे, इसीलिए शायद पुलिस ये कह रही थी कि आप लोग अंदर रहिए और यहाँ पर कुछ हुआ ही नहीं। और पुलिस वाले ये कह रहे थे कि अगर कोई रिपोर्ट करेगा, कोई वीडियो बनाएगा, सोशल मीडिया पर डालेगा तो हम सख्त कार्रवाई करेंगे। देखिए किस तरह वहाँ के मुसलमानों के खिलाफ साजिश हो रही थी। ये भी खुलासा किया है कि जेसीबी मशीन भी मंगाई गई थी। क्यों? तोड़फोड़ करने के लिए। जेसीबी मशीन किस लिए होती है? तोड़फोड़ करने के लिए। दोस्तों, और एक बहुत बड़ी बात सामने आई है कि वहां पर जब आग जल रही थी तो लोग बुझाने की कोशिश कर रहे थे, मुसलमान बुझाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वहां की पुलिस मना कर रही थी कि आग मत बुझाओ। आप सोच सकते हैं किस तरह प्लानिंग चल रही थी और सरकार को भी ये पुलिस वाले भी किस तरह साथ दे रही थी। दोस्तों, अब लास्ट में कुल मिला जुला कर आप लोगों को ये समझाना चाहता हूं कि नेता, बीजेपी, वहां की सरकार ये सब इसलिए करवा रही है क्योंकि वो चाहती है कि हम हर जगह चुनाव जीतें, चुनाव जीत लें, लेकिन उल, उसका उल्टा हो रहा है। हर जगह उपचुनाव में सुफड़ा साफ हो जा रहा है। बंगाल के अंदर आप देख सकते हैं सुफड़ा साफ हो गया है, ममता दीदी की जीत हुई है, टीएमसी की जीत हुई है, उसको लेकर वहां के नेता, बीजेपी नेता बौखला गए हैं, उनका दिमाग खराब हो गया है और उल्टा सीधा बयान दे रहा है कि इस्लाम भी तलवार के जोर से फैला था, और अभी लोग टीएमसी में तलवारों की जोर से टीएमसी में लोग जा रहे हैं। किस तरह उल्टा सीधा बयान दे रहा है बीजेपी। तो दोस्तों इसी तरह जहां जहां बीजेपी हार रही है, इसका मतलब ये है कि वहां के लोग शांति चाहते हैं। अगर आप भी शांति चाहते हैं तो आपके वहां कभी भी चुनाव हो तो आपको क्या करना है आप खुद समझ लीजिए। अगर मेरी बातों से सहमत हैं तो वीडियो को एक लाइक करके शेयर कीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।